आई आफ दिया पिशली बाद हमने कहा था कर लिया था सेवन की डिशाबीलिटी कर ली थी ना सेवन की कर ली थी सेवेन पे एक कोशण बता तुम लोग की 1071 क्या ये सैवेसिबल है कि करो साल करो 70 डिवसीबिलिटी इन्होंने पढ़ लिये अरे मन कैसे करो तो पहले हो क्या कैसे साथ से इसको डिवाइड कर दिया किया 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 नहीं नहीं जो डिवसीबिलिटी चेक यह ता मान इंटू गरतेंगे क्या करेंगे 107-2 कितना यह यह 105 आगे क्या करेंगे 10-5 इंटू ट्रू फिटव इंटना यह जीरो तो किसी रोने पर इसमेड क्या चीज़ अरे वहांत लाइक स्ने जनास नहीं आ टेबल इती या था है कि नहीं यह पता नहीं है कि 1575 होता है यह नहीं होता है अ यहां तक ज़रूरी है आना इस प्लास में चले एक कुशन तुम लोग करो और क्या 133 डिविजीबर सेवन से की नहीं क्या क्या 133 डिविजीबर सेवन से की नहीं से डिविजीबर है की नहीं क्या अरे क्या हो गया है कैसे होगा कैसे करेंगे 13-3 इंटू-2 कितना आया orage क्या थे ट्लास हाँ नंदू क्या πड़ते हैं हमारे पास एक सै का भी 17 और 19 ड worksheet थे इस चाहरन क सब्सक्राइब huh kinda कोई सबौकत करते है थर्टीन से स्टार्ट करते हैं ठीक है एक एक्जांपल से स्टार्ट करता हूं मैं थर्टीन के टू थ्री थीशाट है हमें यह नमबर 13 से divisible है कि नहीं है chopf वैसे ही धौर आएगे कैसे सिब्सकिंट और धे थे डिक है क्या करेंगे लास्त के मारा 226 इसमें माइनस ही करना है प्लस करना है आँव इनु क्या करना ओवर महां क्या करते ही माइनस कर रहे थे और multiply किस से कर रहे थे अबभभभभ एक तु से इसमें किस से कर रहे हasmine है फोर से 236 प्लस कुछ कितना हो हो जाय future कि अब्रूधक सिक्सटी कि टू शिस्टी थर्टीन से डिविजिवर है वहां पिस से एक्स प्लश चीरो इंटू-फॉर उस चप्विस स्टेश अगया 206-7 कर लोगे कर लोगे पकका शॉर थीनुअ गया यह तें टीन नंबर दे रहा हूं जो लेट लतीफ लोग हैं उनके लिए भी वापिस से बढ़ा दे रहा हूं थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी मतलब क्या हो गया है थोड़े से में टेरा कर दिविजिबल है कि नहीं है यह जो कंसेप्ट है यूनिट डिजिट करके फोर से मुटिपलाई करना या तू से है ठीक है ना हमको क्या करना है उतना एडवांस तो आना नहीं है विपर में हमें बस यह चीज़ समझ में आ जाकी कर कैसे मैं ठीक है तो लास्ट रिट हमने पकड़ लिया इसे क्या कहते है यूनिट डिजिट हाँ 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 आगे देखते है तो है 236 7 में क्या करते हैं 36 प्लास 24 कितना हो गया यह 260 क्या 260 सब्सक्राइब है ठीक है तो यह चेक करने का तरीका हमारा किसका थर्टीन की डिविजिबिलिटी को चेक करने का तरीका क्या क्लियर रहे है यहां तक छुझ को चेक करने कि सब्सक्राइब है कि नहीं तो थर्टीन माइनस 3 इन्टू कर रहे थे यूशनक़ु मिल्ट लिकरते सहलं नंबर से दिक इसमें क्या कर में और रहे हैं क्या क्लियर है यहां तक सब्सक्राइब लिखो 416 क्वेश्चन है 416 क्वेश्चन है 416 और 793 क्या यह 13 से डिविजिबल है कि नहीं है वही जिनकी जिनको डिविजिबल तेजी से आता है उनके वह ठीक हो ऐसे पर चेक कर सकते हैं क्या संसे दोनों करों कर लो इनके पर लौक बताओ Brent Liefन्हां बलाओ पेbon利 सिधा करने सिधा करने वारों के लिए अगला सब ले यह करभा का घंए ना कि को और देश्चन दौन diff सुन लिया और लोग भी इत्से पूछ रहा हूं है हो गया है लास्ट में वही नंबर आएगा या लास्ट में जीरो आएगा इसका मतलब क्या है कि वह नंबर उससे डिवेजिबल है दे एक और दे चलो इसको चेक करो क्या यह थर्टीन से डिवेजिबल है 377-910 क्या यह थर्टीन से डिवेजिबल है चेक करो थर्टीन से क्या हो गया है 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 वापिस अटा दें अप्रोडूक्ट जाओ वहीं कुश्ण गड़ा लें अरे पूरा सी सैट निकाल दोगे गया थाइं करें तुम किया मुंह क्या हिखत्ष नहीं है एक कि नहीं यहां से क्या है रख कर दिफिकल्ट चेंगा ठीक है चरोब आध्य धिवीजिबीलिटि अफ थर्थी कि तुम लोगों को सेवन की नहीं आ दोगी तो फिर समय में भी नहीं आएगा तो पहला नमबर मैंने क्या दिया था फोर बन सिक्स दिया था क्या दिया था था और इसको चक करना है क्या 13 से डिविसीबल है की नहीं इसमें क्या करेंगे यह यूणीट है उसको नंबर से अलग कर देंगे यह बने का मार नंबर ती क्षीवन बन गएक नमबर 717 की डिविजिबिलीटी में हम माइनस कर रहे थे इसमें क्या करेंगे हम प्लस करेंगे ठीक है लास्ट जो डिजिट लिखेंगे और इसको मुटिप्लाइब किसे करेंगे फॉर से 7 में किसे मुटिप्लाइब कर रहे थे टू से इसमें किसे करेंगे फॉर से आप इसक 4 प्रस 14 कितना होगा क्या 65 13 है अभी समझ में थर्टीन की डिविजिबिलिटी अभी क्लियर हुई किसी को कोई डाउट जिनको समझ में नहीं आया था मैंने क्या दिया तो दूसरा नंबर 793 793 बताओ कि डिविजिबल है कि नहीं है जो बात में आये हैं जिनको अभी मैंने बत कि लास्ट डिजिट को अलग लिखना है यह जो बचेगा वह एक नंबर बन जाएगा उस नंबर में से जो यूनिट डिजिट है उसमें मर्टिप्लाई करेंगे फोर और दूनों को एड़ कर देंगे कि 793 793 कि 793 कि 793 कि डिविजिबल है है 493 कि 793 कि अधिवा रहा है किसी को क्लिएर ना हुआ तो बताओ 13 वाले क्लिएर हुआ ससेध़ेण माले पहले तुम्मों यह बताओ कि 107みंट डिविजिबल है कि नहीं है करो देखते हैं क्यों सवाल कर देखते हैं कि आपने सवाल करें देदिया है कि नहीं है 107 10 kg ऐख याख यह तो आ्रहे है वावकों टोच यह तेशली नुटा के आफिर आफ पूंच अधिर उंड़ करते हैं, जो दोच कहह वा ऐकर ना बार आगे बढ़े 17 चेक नेए 17 में भी सेम चीज एय यह वार बाद उसके बाद यह बहुत टेजी से होता है फटाक से समझने की बात है mungkin U3 23 ले लेदें 323 इसमें भीक्या करेंगे इस यूनिट दिखेंगे इसको देखेंगे unit digit को देखेंगे ठीक है 32 minus करेंगे 3 into 5 क्या करेंगे इसने 5 लेंगे unit digit में किसमें ले रहे हैं हम लोग 7 में 4 किसमें ले रहे हैं 13 में 5 किसमें ले 17 में कितना आएगा यह अरे कितना आएगा लो 17 आएगा माइनस में कैसे आएगा क्या 17 17 से डिवीजिबल है पक्का तो क्या यह नंबर डिवीजिबल है 17 से क्लियर हो रहा है यहां से क्वेशन लिखो चलो 289 पर चेक करो 289 या फिर एक और कर दूं मैं क्या किया था हमने 28 को अलग किया था माइनस किया था 9 इंटू 5 कितना आएगा यह कितना आएगा आएगा कितना माइनस 17 ऐगा ठीक है माइनस को फिलहाल के लिए इंग्णोर कर देए हैं तो यह नंबर दीविजिबल होगा 17 से यह सर ठीक है मैं आगे बताऊँ कि माइनस अगर माइनस आ रहे तो इसको मतलब क्या होता है ठीक है पर फिलहाल के लिए किससे कर रहे थे हम सेबसेंद थिक्रति क्या करेंगे पाइव क्यों और क्वेस्टिन है वन तू सेवेन वन सिक्स बताओ यह डिविजिबल है यह 17 से वन तू सेवेन वन चिक्स क्या यह डिविजिबल है सेवेंटीन से है सारे लो कर लो कि वन तू सेवेन वन सिक्स हो गया है यह क्या लग रहा है अभी एसा लग रहा है कि सर इससे जल्दी तो हम जा करेंगे डिवाइडी कर लेंगे है ना पर पेपर में कुश्चन किस पर आता है इतना बड़ा को कोशन आया चैकर चैकर आपको पता है कि डिविजिबिलिटी पाइफ की क्या होती है पाइफ और तू कि क्या डिविजिबिलिटी होती है बस उससे सौलव ओगया पूरा पोश्चन मैं दिखाया है भी यह तक ज़रूरी है इस चीज़ को बेसिक्स को समझ लेना समझ में आ रहा है तक 17 के समझ में आया करके देखें इसको तुम नों बता कैसे करेंगे क्या करेंगे सबसे पहले 1271-2 कितना आ रहा है यह 1241 आगे 124-1-5 कितना रहा है 119 कि इतना आता है इतने इतना आता है कि एक सोनिस डिवीजिबल है शौकिंग था यार यह तो अला मुझ लगा कि एक और सब जाना है कि सर वन वन माइनस नाइन इंटू कितना था मारा 45 आएगा 45 में से 11 घटाएंगे तो कितना आएगा कितना आएगा कुछ मैंने मिस्टिक करिए गया हाँ हाँ 34 आएगा ठीक है 34 ऐसा तो नहीं करेंगे ना इतना तो सीख जाएंगे कि कहां तो पता चल जाए कम से कम तीन दीट्स तो पता चल जाए में यहां तक अगला करो एक और लास्ट है यह 3978 3978 इसको बताओ कि यह डिवीजिबल है है गर्री नाइन ट्रीवन ऐट क्या यह सेविंटीन से डिविषिबल है थे दिविशुडियर नवेलक मतले है उस बले है अलू ओ आपके है है ऐड़ी लगत इस परके आफिच से एफ अलुग है कैसे कर रहे थे हम लोग 397 माइनस 40 अरे यार माइनस 8 इंटू 5 कितना रहा है यह 357 अब क्या कर रहे है ठीक है तो यह नम्बर डिवीजबर हो गया ठीक है अगला क्या करेंगे हम लोग 19 का करेंगे गुश्चन करेंगे 19 वाला कि अगर जाता है सो कि अगर अगर को अगर करेंगे यह अगर करेंगे यह अगर रोग कि 19 का करेंगे है ठीक है 19 में भी क्या करेंगे हम लोग आखरी में प्लस करेंगे टू लास्ट इंटू करके ठीक है देख में बता रहा हूं 361 है माल लेते हैं ठीक है हमारा में फोकस किस पर आएगा यूनिट डिजिट पर 36 प्लस वन इंटू टू कितना बन जाएगा यह 38 क्या 38 19 से डिजिबल है ठीक है किसी को कोई डाउट है इस चीज में अभी मैं इसको सम्मराइज भी करूंगा ठीक है तो माइनस टू किसमें कर रहे थे हम 7 में ठीक है माइनस टू किसमें कर रहे थे 7 में प्लस 4 किसमें कर रहे थे 13 में माइनस 5 किसमें कर रहे थे 17 में वापिस से प्लस 2 किसमें कर रहे है 19 क्या क्लिक रहे है यहां तक ठीक है चला तुम लोग बताओ 21793 21792 1793 क्या यह 19 से डिजिबल है है तू वं सेवन नाइन थ्री कि तू वन सेवन नाइन थ्री तू वन सेवन नाइन थ्री डिविसिबल है किसी को अगर नहीं सव्ज़़ारा बापिस बता दूगा मैं किसे को डाउट आ रहा है किसे को डाउट आ रहा है कि नाइटीन समझें आ गया ठीक है एक बार और करके देख लिए ते क्या कुश्ण था यह हमारा क्याया 2 1 7 2 1 7 9 3 कैसे करेंगे टू 1 7 9 लांसे यूठीक हटा देंगे 4 322 कितना इगया हमारा 2185 आप क्या करेंगे 218 प्लस 5 इंटू 2 कितना आजाएगा 228 अभी भी इतनी कर पाएंगे तो क्या करेंगे 22 प्लस 8 इंटू 2 कितना आजाएगा 16 कितना आजाएगा 38 क्या 38 डिविजुवल है 19 से ठीक है कोई है जिसको डाउट आ रहा है किसी को हैट आउट अ कर यहीं चीज को ठीक है देखो 19 की डिविजुविलीटी चेक करने के लिए हमने सैंट की मिलीटी हो चाहे 13 की हो चाहे 17 की हो चाहे 19 की तो क्या अजिध को पूरे नमबर में से अलग कर लेंगे तो यहां से वापिस करतें स्टार्ट इसकी यूनिट डिजिट क्या है हमारी इसको हमने क्या किया है नंबर में से अलग कर लिया और अब एक फाइव डिजिट की जगा फोल डिजिट नंबर बना लिया फाइव डिजिट की जगा हमने क्या बना लिया फोल डिजिट नंबर बना लिया अब हमने क्या किय जो भी unit digit है उसका double कर लिया 3 into 2 कर दिया कितना गया यह हमारा 2185 ठीक है यह number basically क्या कर रहे हर बार unit digit को अलग करके number को हम छोटा करते चले जा रहे है जिससे क्या हो जाए इसके बाद हम आगे देखते हैं आप हमने फिर यूनिट को अलगा करके फोर डिजिट से क्या बना लिया 3 डिजिट नमबर 218 प्लस यूनिट डिजिट क्या थी यहां पर 55 इंटू 228 हो सकता है अभी भी ना समझ में आए ठीक है हो सकता है अभी भी समझ में नहीं आ रहा है ठीक है वैसे आज आना चाहिए इसके बाद हम इसको 3 डिजिट से 2 डिजिट बनाएंगे 22 प्लस 8 इंटू 2 यह कितना क्या 38 क्या 38 डिविजिबर नाइंटीन से है कि यह यहां तक है कि यह यहां तक है ठीक है कुछ कोश्चन करेंगे जो हमने पिछले जितना पढ़ लिया उस पे दिविजिव हाँ का यह हाँ और हम्हाइज कहां स यां हाँ हम तो यह 250 यह हो गया और दसजियो गया तो क्या हों गर्यूसं होगया खो स्टीक है फिर और कर दिया तो 22 करदीया और 16 कर दिया हाँ हम्हाइन लойдता देना हम गटा देना थीर अधक techniques कर लेते ठीक है 7 की 13 की 17 की और 19 की यूनिट डिजिट में हम लोग क्या कर रहे थे इसमें माइनस इसमें प्लस इसमें माइनस इसमें प्लस कितना कर रहे थे इन्टू एक मत्रूक यहां लिख देता हो यूनिट डिजिट कर रहे थे यहां यहां तो ठीक है क्या समराइज हो गया यह चीज़ कि सेवेंट कीडिविलिटी में यूनिट डिजिट में टू मल्टिप्लाइब कर रहे थे और यहां यहां यह लिख देता हूं हर लाग का था लाग को आफ हुआथ भाई यह नंबर में से वह वारा नम्बर मत लेना पता शलाSt近 नंबर में लेना नंबर कि मोट जाएगा इस से जदा समझाने गया तो मैं कंसेट वारा ही लिए गा और नहीं लिखूंगा मैं लिखते में ही गड़ा जाओं यहां पर अला मुझे लिगा कि आप इसको नमबर समझा दो कहीं नमबर तो बना ले लिख जाएंगे अरे न्यू नमबर लिख देता हूं है ठीक है समझ के समझ के तो जड़ा एक कॉश्चन लिखो अरे चकी कर रहा दिये तो मैंने तो जो बाद में आएं वो वो कर ले 377910 क्या 13 से डिविसबल है कि नहीं है 377910 क्या 13 से डिविसबल है कि नहीं है समझ में आ गया जिसको अरे क्लियर हो गया यह समझ में आ गया ओडर अरे नियू नंबर नूंबर नियू नंबर इंटू 4 5 इसा आगया यही तो मैस नहीं लगने लग रही बहुए जाटा तो अ भिए तो तुम लोग डिविसब्लिडिडी याद है इस रिजिविसब्लिड याद है तो यह कुश्चन लिखव से लोग्या ग्यें नोट कर लिय सब लोग लेखने फिर स्कॉशन देता हूं एक अरे हटी जा रहे हैं यार लोग कर दो कर दो हुआ है हुआ है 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 किसी को इस चीज में डाउट है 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 इस इस दिश्विलिटी समझ में आ गई इस आगे बड़े चल लो एक चेक करके बताओ 169 की तो फटाक से चेक करो 169 जा 13 डिविस बैकी नहीं है अरे नहीं करो अरे 169 का 13 जाएकि नहीं क्यों कर रहे हो वैसा क्या स्कॉर्ट है अ अब बादा यादा मैथट चेक कर लो या एक बार क्या हो गया घिर जाएगी या इक बार मैथट से कर लो 169 कि लिए तो लंबा है कि यह सर क्या होता है हो गया जोट बोल रहे हो गया है क्या किया था कितना आ रहा है बावन आ रहा है क्या बावन दिविजवल है याद है टेबल याद है ठीक बढ़ें ठीक है क्वेश्चन लिखो डिविजवलीटी के ऊपर रही या नहीं है हुआ है कि एक नंबर है के थ्री फाइफ सिक्स तू पोर ते नंबर है के अधा कलेक्ट डिजिट्स नहीं अधे के थ्री फाइफ सिक्स तू फोर एक यह नंबर है ठीक है नंबर यह है हमें इसका पता है कि यह नंबर 11 से डिविजिबल है चेक नहीं करना है यह नंबर 11 से डिविजिबल है तो के की वैल्यू क्या होगी क्या क्वेश्चिन यही है कि के थ्री फाइफ सिक्स तू फोर एक हमारा क्या है एक नंबर है और यह नंबर क्या है हमारा 11 से डिविजिबल है 11 तो के की क्या वैल्यू है जो कर रहे हैं मन में रखेंगे अच्छा तुम ने उसने थे नी तो भाई अभी आंसर जब मैं पूछू कर तब बताना है पहले नहीं बताना है ठीक है क्या आएगी के की वैल्यू अब आसम नहीं सुई क्या है कि कि अब आप आ अदुछा करहा हैं एक हो गया अबने कि दिशुदी हुई यह पढ़ा एलेवद में में सुई तुमारी न्हीं में क्लास होई है यह इलेवन वली मिं की हुई है चलो करो है किस किस का हो गया एक दो करो करो करूँ कि अरे आंसर बताओ आंसर क्या है इसका या तो है तो मैंने भी लिख़ा है कि कि वैल्यू क्या एकिश्माइब में अरे भई साहाब कोश्चन पूछ रहा होगी यहां सा नहीं पूछ रहा था नहीं नहीं आशा नहीं पूछ रहा था तो यह सॉल हो गया रूर रूर याद है क्या रूर क्या था यह हो गया क्या 3 प्लस 6 प्लस 4 कितना हो गया यह मारा 30 ठीक है और एक माट एक माट इक माट इकवल्स टू नहीं कितना आना चाहिए यह पूरा हमारा 5 फ्लस्टो प्लस के कितना चाहिए यह 0 क्यों क्योंकि यह हमारा 11 से डीगिबल है क्या difference इसमें 0 आता है na some of odd places फिट् टीजिट है माइनस समक्राइब पेसे पर डीजिट्स है उसका difference कितना चाहिए 0 मैं तो बताई रहाओ कि कि नंबर 11 से डिविसिपल है जीदो के एक फॉल तो होगा ही कितना आएगा कि तेना में से साथ कितना आएगा कि इसमें किसी को डाउट है इसमें किसी को डाउट है ठीक है आगे पड़ें कुछ क्वेशन सौल करते हैं देखो मैं LCM और HCF यहां तक स्लो चलूंगा एकदम क्योंकि यह क्या है हमारा नंबर्स का बेसिक है ठीक है उसके बाद थोड़ा स्पीड अप करेंगे ठीक है मुझे प्रेशन लग रहा है कि क्लास बहुत ज़्यादा बेसिक ना हो जाए है कि समझ जो क्योंकि हमें कोर्स भी कम्लीट करना है वरना कोर्स अटक जाएगा बीच में तो नंबर सिस्टम में बड़ा बेसिक से एकदम ही बेसिक चलेगा दीरे-दीरे एचसे फेल्सियम और दीरे चलेगा ठीक है ना प्रैक्टिस के साथ और फिर दीरे-दीरे जैसे यूनिट डिजिट निकालना है वह सब तेजी से होगा क्योंकि वह तुरन-तुरन समझ में आएगा डिविजबिलिटी समझ में आ गही बस चीग है आगे कोशन सौल करते हैं आज का कोशन है बताना है कि कौन कौन से नंबर कि आयалे पूशम खांए नहीं को का कि नंबर नाइन इसे टिविजिब ले है कि कौन कौन सै नबर नाइन से टिविजिब है कौन कौन से डिविस पहले है कौन सा वहला इसके लावब भी कोई और है कल और सिर्फ एक थ्री फाइव बन जरो यह क्यों cooking जैसिर्फ सम जतना रहें नाइन आंग तक इसके सब्सक्राइब उटना है यह प्रेक्टिस कर लेते हैं अच्छे से यह यह याद हो जाए एक दम कर से गाँ वन जीडो एट फॉर थ्री पाइफ बन सिक्स त्री थ्री टू एट और चलो चलो यही इन तीनों बता कौन सा नंबर फॉर्ट डिवीजिबल है डिवीजिबल वाई फॉर कौन कौन से है क्यों क्या चेक है हमने लार्स की क्या है हमारी टू डिवीजिट्स कैसी होंगी फॉर से डिवीजिबल तो क्या यह यहां तक ठीक है अच्छा कोशन तो अब आ रहा है ठीक है है कि चलो तो सेव एंग सेवें बन कि सिक्स पूर कि यहां है एक डिजिट बर नहीं हमें और त्री टू वन नाइन सेवें यह दो नमबर है ठीक है लास में हमें इसकी यूनिट डिजिट को फिल करना है मिनिमुम कौन से यूनिट डिजिट भरेंगे कि यह फाइव मिनिमुम कौन सी वैल्यू बरेंगे कि यह जीरो क्या वरेंगे यह तो गलत है या लोकुल लिखने विस्ताधार टाइम लगता है तो लोग आंसर पट से दे रहे हूँ तो तफ अलए का आप हूं आप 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 साना ठीक है कोशन का लॉजिक समझ गया है अगले कोशन विए कर रहा है कि मिनिमुम कौन सी वैल्यों में वढ़ नहीं है ठीक है मिनिमुम मंदब निद्ब कौन सी वर नहीं है जिस्ते किन इप जिस्ते कि नंबर 0 से 5 से डिविसेज़ शेंदत हो जाएगा पर उस से छोटा नंबर है आए का ना जब 0 रखो गये तो ठीक है 1-4 347-5 47-0-5 और यह हमारे तीन नंबर है मिनिममम हमें इसके अंदर कौन सी वैल्यू रखनी है कि यह थ्री से डिविसिबल हो जाएं डिविसिबल भाई आराम पहले सारे कर लो और कर लो फिर आंसर आएंगे जिसने जो भी कर ले में पूंखेंगे इसमें हो गया हो गया किससर का हो गया यह तुनलों की मेखनी है मेरे में हो सकती है थिक है और cases के के और प्तू नहीं यहां नहीं यहां यहां क्या होगा वन पैन का तेम लग रएगा से दिखना चाहिए ग्रीन से गाएगा वाँ तिक रहा है नहीं अच्छण लग रहा है नातक नहीं करेंगे 1 1 2 छुट्साओ यहां हुट्छ है किसे ग्रिवाइक है धितście सब्सक्राइब के लिए चेक है क्या कि अधि vikt क्लेम JAC है कि की नहीं देखो हम्ने यहां पर कूछ पूर की आता है फिल्सम्स्न भीविविशांद की तेन्हिसाओ खुर इसमें कितना जोड़ दें कि यह 3D हो जाए कि यहां पर किया था हमारा कुछ नहीं था अरे अरे ठीक है साथ चार 11 11 ज्यारा वं पांच 16 मिनिम्मम कितना जूड़ दें की बन जायकर डिविसबल 18 के आसपास तो कितना आ जाय कर यहाँ पर दो छे टीम नो और एक तस किसके आसपास है बारा के कितना जोड़ देंगे मिनिमम दो क्लियर हो रहा है यहां तक ठीक है डिजल बाइ थ्री चलो वन टू थ्री तू कि अब हुआ है कि अब हुआ है अब दूद करने सके च्छाने शुब ठीक है minimum क्या रखेंगे minimum minimum क्या values रहेंगी 8 से disability check करनी है minimum क्या रहेंगी answer कोई नहीं बोलेगा answer अपने मन में रखेंगा minimum वे क्या values रहेंगे इसके अंदर हो गया क्या क्या आएगा क्या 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 आएगा zero जी यह टुकल्हाँ किस नहीं बोला था इसमें जीरो सी 3049 ऑगया किसना है जीरो सोला हो गया और आ थिक्सी किया क्या नश्यक्ति हुआ नई सब्सक्राइब नश्यक्ति नहीं लास ट्री डिजिट्स जैसे फ़ोर में गया था कि लास्ट टू दिजिट्स करते थे एड में क्या है लास्ट ट्री डिजिट्स ठीक है सम नहीं क्या क्लियर है यहां तक ठीक है एड की डिविसबिलिटी में क्या चेकरते आखरी के तीन डिजिट के डिविजबल है की नहीं है आखरी के तीन डिजिट्स क्लियर है सम नहीं उनका ठीक है समझ में आ रही है यहां तक चलो एक कोश्चन है 149 1 9 4 0 0 साथ सो वीश थीं सो पाथ आलेश 12370 और यह यह हमारे पास नंबर है कि डिविजिबिलिटी चेक करनी है कि कौन से नंबर जो टू फाइफ और टेन इन तीनों से डिजिट्स बनोंगे चलो अंदर रखो क्या हाँ वन फोर नाहीं लिखा है छोटा घंदा नहीं नहीं है तो कौन कौन से नंबर टू फाइफ और टेन तीनों से डिजिबिल है तीनों से एक साथ डिजिबिल है अलग अलग नहीं हसे चेक कर रहे हम लास जडिट्स चेक करने क्या जी ज्ne rocks यह क्योंकि डेखो अगर अगर होती तो कौन सार्द नंबर होता है यह वाला अकेले अगर फाइब से चेक करना होता तो तो यह बसार नंबर होते हैं ठीक है तेन को भी इंक्लूड किया इसका मतलब है आखली में 0 होना ही होना चाहिए तक ठीक है ना यग-जोड़ी से एक्सेसराइज कर लेंगे ही एधा इसके बाद क्या करेंगे आज स्टार्ट करूंगा मैं ऍसलिए हम क्या तो सिदि अच्छा से इस Whoops हम पकड़ लेंगे कि कितने number of factors किसके होते हैं किसमाइब यहां तक ठीक है उसके बाद क्या करेंगे हम LCM पड़ेंगे इतना टाइम मिल पाया तो फिलाल तो हमें mental practice कर नहीं क्योंकि आज question practice कर रहे हैं अगली class में नहीं करेंगे अब divisibility इसके बाद क्या होगी खतम अब कहा आएगी सीधे कहा एगी कहा एगी कहा एगी कोचिंग कोच अपाई इसके सीधे के टेस्ट में आएगी अब सीधे ठीक है यह लास्त है यह आज डिश्मेटी जितनी आ जाएगी आ जाएगी जिनका छूट गया है वीडियो देख लेना ठीक है इसमें चेक करना है और कोई 3 4 0 9 1 2 2 बिना बिना चेक यह बताना है क्या यह 6 से डिविजिबल है कि नहीं 6 से डिविजिबल है कि नहीं कौन कौन करा है रहा है जिनकों समझ में नहीं आ रहा है वो बता दें क्यों नहीं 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 कौन को doesn't know यह है नंबर है ठीक है क्यों क्योंकि यह टू से भी डिविसिबल है और त्री से भी रूल क्या था सम आप डिजिट्स ठीक है क्या था सम आप डिजिट्स 515712 515712 क्या यह 8 से डिविसिबल है क्या चेक है हमने लास्ट की ट्री डिजिट्स लास्ट की ट्री डिजिट्स साथ सो बारा डिविसिबल है कि नहीं है क्या क्लियर है यहां तक ठीक है ना कि अ कि कि आ है कि अ कि क्या यह यह नाई से डिविसिबल है त्सक्राइट है का यह नहीं से डिविसिबल है कर दो और कौन बोल रहा है कि नहीं है क्या यह कि दिविश्पल 9 से किसी नहीं ही तो बोला था अज़ोडना पूंगे तुम किया समाना चींए इसका 9 आना चींए आट है तो किया इसका 30 कितना इसमें तो जोड़ देंगे कि यह दिविस्वाल हो जाएगा कितना मिनिमुम घटा देंगे तो दिविस्वाल होगा नाइन से कितना अरे मिनमम 6 गटाएंगे तो 9 से और मिनमम 3 एड़ करेंगे तो 9 से समझ में पूछे अगर कभी कि कितना एड़ कर दें कि यह नंबर डिवाइड करेंगे जो भी रिमेंडर आ रहा होगा उतना समझ रहे हैं इस चीज को किसी को डाउट है तो बताओ अगर मैं बोलू है ठीक है पंदरा क्या 9 से डिविजिबल है कि नहीं या फिर 15 में कितना जोड़ें कि यह हमारा 9 से डिविजिबल हो जाए क्या करेंगे इसको ठीक है आस पास का एक नंबर खुजेंगे इसके ठीक है क् इसके पास का नंबर 3 18 18 कितना डिफ्रेंस आएगा यह तो मिनों कितना करेंगे 3 क्या क्लियर है एल्टीम में और इसको पढ़ेंगे अभी कि कैसे करते हैं इसको सब्सक्राइब है यहां तक ठीक है 27 अच्छा 270 यह किस किस नंबर से डिवीजिवल है एक मेंट एक मेंट तू से त्री से पाइब से नाइन से सब्सक्राइब क्यों की डिविजिविलिटि इसके जिरो टू को सिक्ति आ रही है सम उपडीट्स गया है डिवा नाइन इंट फाइफ में इस गाद ऑनिवें यहां पड़ाऊंगा अभी तो तुम लोग जो कर रहे हो आगे जो ने पढ़ाऊंगा अभी तो तुम लोग तुम्हों को आ रहे हैं साली चीज़ें कोई मतलब नहीं इसका तिक है आगे दिक्कत कर जाएगा तिक है अभी बस समझा रहा हूँ अगली बार से क्या होगा जब तुम उसे डाउट कुछ अगर चुट जाया तो मिस हो जाया तो यहां है अधा थ्रीशिक्स एडवन एक इस नमबर से लिए अगे बात में कर लो बाहर कर लो ठीक है 3 6 8 1 3 से है और 9 से भी है क्या 9 से भी है यह चीज ठीक है करते हैं अब हो गया मेरे क्याल से काफी क्वेशन्स कर लिए ना डिविश्बिलिटी के उपर तो काफी क्वेशन्स कर लिए हमने क्या है अरे 36 3681 तुम बदाब डिविलिटी का रूल क्या है 11 की डिविलिटी का रूल क्या है कैसे डिवाइड करते हैं 11 का चेक करने के लिए और डिविश्बिट्स मालब 6 6 प्लस 1 माइनस 18 11 कितना आएगा यह कितना आएगा यह 11-7 कर दो कितना आएगा और तो क्या 11 की डिविलिटी में क्या था जीरो आना चाहिए या 11 आना चीए 13 की डिविलिटी में क्या था 0 आना ची या 13 आना चीए आखरी में तो एक नमबर चेकरो 343 क्या से डिविजबल है कैसे है कैसे पता है क्या है ते जबन का यूब है फिर भी मेफिट से चेक कर लो एक बार एक और चेक करो वन सेवन पाइफ सेवन क्या यह सेवन से डिविजबल है कि नहीं हां है एडिविजबल क्या कर निस्टेक कर दी तुमने माइनस प्रस की मिस्टेक करोगे अब अरे 175 माइनस कितना आएगा कितना आएगा यह कितना आएगा यह विजबल है यह चीज़ ठीक है 5928 चेक करो थर्टीन से डिविजबल है यह तुएट टेस्ट में वह कोशन भी रहेंगे जैसे मैंने अब पढ़ाया था कि वह सारे नंबर बताओ या फिर वह कितने नंबर ऐसे होंगे जो कि टू से भी डिविजबल है फाइव से भी डिविजबल है कि अधिकलना प्र फॉरफ नहीं है यह अर यह हैं शो कि अधिव अ है हीजिग्ष कि न आ आ रहा था मतलज के लुए शुरायए ब्स ओन में अ जब्सक्tu वैक्डिक अनलसमें कितना आ रहा था यह तैKS लांस में कितना है हुव वाग एक चेक कर लो 5988 डिवीजिबल भाई 17 गो अ अ अ अब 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 आइब नाइट एट दीजब ले अ हां किया रहा है लास में कितना रहा है फिफ्टी यह यह तक एक लास्ट कर लेते नाइंटीन का फिर क्लास में यह चीज़ बंद कर देंगे अब अब 18202 18202 डिविजिबल भाइग नाइटीन डिविजिबल भाइग नाइटीन चेक करना है बताओ अब क्लास के इंट्रोड़क्शन में बोला था कि इंट्रोड़क्शन भी बोला था ना कि जितने भी कोश्चन कराओंगा भले आपको रिपेटिटिव लगे पर करना ठीक है ट्रेक्टिस बनेगी कंसेप्ट कुछ ताइम बाद अभी तो लिखना पट रहा है कुछ दाइम कि अरे कर लो अभी तो तो टूडिट बना लो उसको भी ठीक है 190 क्या क्लियर हो गया यहां तक किसी को कोई डाउट ठीक है टेस्ट में जब लूंगा तो मैं पहले ही बता रहा हूं कि पेपर में कोश्चन जरूर डालूंगा ऐसे कि वह सारे नंबर लिखो जो कि दो और पा सब्सक्राइब कि नहीं है ठीक है ना वह सारे नंबर लिखो जो फाइब और फॉर से डिविजिबल है पर तू से डिविजिबल है कि नहीं ऐसा हो सकता है हाँ गिए ऑडि आप कोशन पूछने का तरीका वैं वैसे कोशन मना करकर आप से पुछा हूंगा क्या क्लियर हो रहे हैं यह अश्थक अब स्टार्ट करते हैं व्या होते हैं और मल्टिपल्स क्या होता है ठीक है फैक्टर इसलिए है कि कभी-कभी वह फूज देता है नंबर इato एक है टीक है एक चाहो तो एक फॉर्मल लेफिनेशन लिखना चाहो तो लिख लो जब दो जब दो से जादा इंटीजर आपस बिल्डिप्लाइब करते एं ठीक है और जो नमबर बनाते वह क्या हो जाता है जो दो नमबर मुटिप्लाइब हो रही से यह जब 2 यह चलों से ज्यादा नंबर्स आपस में मड़िप्लाई होते हैं और एक नया नंबर बनाते हैं तो जो नंबर multiply हो रहे हैं वो क्या हो गए उसके factor क्या clear रहे है यहां तक ठीक है जैसे 3 into 4 equals to 12 ठीक है 5 into 2 कितना होगा 10 तो इसमें factors क्या है इसके 5 और 5 और 2 से क्या है factors है इसके 3 और 4 क्या है factors इसके समझहा रही है यहां तक समझहारी है यहां तक सब्सक्राइब च्छोटा करना चाहिए तो एक तो यह क्या है पैक्ट्टि एक एसके ट्रैक्टर किया हो रहे हैं तक एक ट्वेंटि फूर के फैक्टर नीकालओ नुछ कह सब्सक्राइए कि मैं कि लेंटी फूर के सबसक्राइए और डिए टू इंटू टू इंटू टू इंटू टू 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 क्यू टू टीक है ना हर अलग-अलग कॉंबिनेशन से भी बन सकते हैं याद ठीक है जैसे तुम्हें बताता हूं अगे है त्री इंटू टू और इंटू टू टिक से यह सब क्या है इसके फैक्टर थे अब अगर हम इसको काउंट करें टीक है तो यह एक हो गया यह दो गया तीन चार पांद छे शाथ आठ ठीक है combination क्या है हमारा minimum 2 x 2 x 2 x 3 पर इस से अलग-अलग factors बन सकते हैं ठीक है वो क्या factors लिख दिया हमने 1 x 24 2 x 12 3 x 8 4 x 6 क्या clear हो रहा है यहां तक ठीक है क्या clear है यहां तक ठीक है तो यह क्या होगे हमारे इसके factors किते होगे यहां तक चीज समझ में आ रही है यहां तक किसे को कोई डाउट ठीक है किसी चल नहीं रहा गया कि चल जाएगा आप देखो कि अधिक है यह समझ में आ रहा है यहां तक ठीक है एक एक question लिखो कि बस इसमें 72 के बस factors लिखो minimum जैसे हम लोग ने लिखा था ना भी टू इंटू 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 त्री ठीक है इसके factors लिखो 72 के और लोग भी कर लें तू क्या हो गया हमारा तू क्यू इंटू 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 यह क्या चीज़ है तो फिर बताता हूं कि यह क्या चीज़ है अ एग att टूं Fun2違oo 3 इंतु 5 इंटूट कुछ कुछो नोटीश का रही है उसमें तो यह क्या हो गया है यह प्राइम और टु इंटु 2 इंटु 3 इंटु 5 इंटु 7 ये तो एक नुबर हमारा 420 ठीक है अगर मैं इसको लिख दू 4 into 3 into 5 into 7 तो क्या यह अभी भी प्राइम फेक्टर से सारे नहीं अब प्राइम फेक्टर से सारे नहीं ठीक है प्राइम फेक्टर में क्या किया है हमने इनको इसको अलग कर लिया प्राइम नंबबस के टर्म्स में हम ले आए तक तो 210 210 इसके प्रायम अरे अरामसे बताओ अ अबना कि अखेले मत बताओ कर और सारे लोग ठीक है अधास निकाल कैसे रह यह बता पहले कैसे करके मैं बता देता हूं ऐसे भी तो कर सकते हो बताओ कितना आएगा बता येस सर क्या होता है आप क्या आएगा हुआ है टीक है टू इंटू थ्री इंटू अ किया रे ट्रास निकलना वहारा है कैसे निकल रहा है तू इंटू थ्री इंटू फाइव इंटू से अब इन में से अगर मैं किसी को भी से मैं आप लुक्राइब 16 इन्टू 5 इन्टू 7 तो क्या अभी भी यह प्राइम फैक्टर भी रहा गया नाई क्या क्लियर है यहां तक ठीक है अब देखते हैं एक चीज ठीक 2357 इसको 2 into 15 into 7 भी लिख सकते हैं ठीक है 2 into 3 into 35 भी लिख सकते हैं लिख सकते हैं तो ऐसे क्या है ऐसे क्या है कि 15 भी एक फैक्टर बन जाएगा नया 35 भी एक फैक्टर बन जाएगा नया ऐसे नया फैक्टर बनते चले जाएंगे ठीक है तो हमें एक फॉर्मला देखना पड़ेगा कि कि किसी भी नंबर के अंदर कितने उसके फैक्टर्स हो सकते हैं किसि भी नंबर के अंदर कितने उसके अब हुसके पहले इसको प्राइम बटाओ आपने च्रीपवरेटू 3432 इसको प्राइम फेक्टर्स में लिखके बताओ क्या रहा है कि टू इंटू टू एक दो तीन चार पांच इंटू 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 सिक्स्टी सेवन कि सबके यह आ रहा है कुछ गड़बड है इसक्स्टी सेवन पक्का यह आ रहा है कि क्या रहा है फिर आगे थ्री थाटीन इंटू थाटीन पक्का के और आख काक। है इंटू इंटूंस कindet अछ जाए प्रमस थाटीन थाइंटू थाहिए कर एक बात सब्सक्राइब कर दिए और यह क्यों कर दिया इतना यह तो 36 दिख रहा है कैमरा से अरे किस एंगल से 6 दिख सकता है तो गैस मार दिये 6 होना चाहिए गजब ठीक है अगर हम बोले कि 12 इक वल स्टू 4 इंटु 3 तो यह 4 और 3 क्या है इसके पर और थी कैस के बैक्टर है और बारा इंका क्या है मल्टीपल तर तक क्योंकि इन दूपैक्टर्स को मल्टिप्लाई करें चाहिए एक नंबर नया हो क्या है यह मारा 12 वो क्या है मारा multiple क्या clear है यहां तक question में factors लिखेगा तो समझ जाओगे multiple लिखेगा तो समझ जाओगे ठीक है ठीक है अब एक question है जासे हमने किया था 24 24 के 24 के हमने कितने factors लिये थे 24 का क्या है रहा था टू इंटू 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 एक दो ठीक है और इसको हमने क्या अलग अलग भी लिखा था 124 तो क्या क्या factors थे एक दो तीन चार पांथ छे साथ आठ ठीक है यही factors आ रहे थे अलग अलग numbers आ रहे थे ना जिससे divisible हो रहा है 24 ठीक है यह क्या लिखा है हमारा तू क्यू इंटू 3 की power 1 ठीक है अब एक formula यहां निकल करके आ रहा है mathematics के हिसाफ से ठीक है बहुत ज़दा binomial expansion binomial अगर math वाला कौन को नहीं यह है binomial theorem सुनी होगी class 11 में थी तो उस पर नहीं जाएंगे वनना क्या होगा पुरा divisibility भूल जाएंगे ठीक है बस वहां से जो में मुद्दा निकल के आ रहा है उसको पकड़ लेंगे में मुद्दा क्या है इसको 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 नोट कर लिया यह तो की पावर थ्री है और यह थ्री की पावर वन है इसको क्या कि हमने थ्री प्लस वन इंटू वन प्लस वन कितना हो गया है है इन्ट कण के मारा पूर इंटू तू घुना गया यह एट टोटल नंबर खितने हो गया यह एट है इसे को को अफ़ार रहा है वह बता रहा है बता रहा है इक और आप से बता देते हैं तो तो इसको वापिस पूरा एक्स्प्रेंगे यह चीज तो समझ में आई थी ना यह एट फैक्टर समय आए थे यह सारे इट फैक्टर समय आए थे कि किन किन नंबर से मिलके क्या बन रहा हमारा 24 सारे फैक्टर समय आए थे ठीक है अब अब इसको क्या करो भूल जाओ अब हमें पास यह इसको याद रखो ठीक है यह क्या है मँद्ञा ने तोनहीं लिखना चाहो उतनर लिखो और इस डिखुशन सॉ chance से हम फाक्तर को काउंट करना तो में पावर को यूज करें ठीक है तो इसको माललेते हैं की यह हो गया है आज और यह होगया हमारा B इसको मालेते यह पी वन है यह किया है यह में इंस तो पी बन मतलब इंटू है पीटू प्लस बस इसको मॉडिपलाइ करते हैं इससे क्या होगा हमारा जो भी जो भी नंबर ओफ्टर होंगे वह बाहर निकल कर आ जाएंगे इस्केस का एक्जामपल ले ठीकैं पहला पेवन यहां पे ठीज़िए प्लस वज़िए दूसरा क्या है नहीं यहां पे 80 factors हमने लिखे थे क्या 80 factors हमने लिखे थे किसी को डाउट आ रहा इसमें क्या 80 factors हमने लिखे थे 1 x 12 2 x 1 x 24 2 x 12 3 x 8 6 x 4 यह लिखा था हमने और इनको count किया तो तो क्या रहा था 8 factors होंगे क्या यहां से भी यह आ रहा है समझ में ठीक है एक question है 540 540 के कितने number of factors होंगे यह आप बताओ अगर किसी कोyrics में तरहे हैं हम क्या क्या कर रहे हैं हम प्राइम factors के रहे हैं अब हम हम सारा हम प्राइम factors में लेकर कर आ रहे हैं घ्यक है और रुको कर लें पहले और यह वर सब कर ले अरे चल यह चल गया इसी दूंद बन कर दो पीछे दर्वाजा भी खुला हुआ है यह यह चीज समझ में आ गई कि हम क्या कर रहे हैं पावर्स को प्लस बन कर रहे हैं हां अरे अब अभी अभी देखते हैं कितना ओ रहा है किस किस को डाउट किसको 24 क्यों नहीं आ रहा है कि प्राइम फैक्टराइज़शन समझ मैं कि क्यों करना है मैंने प्राइम फैक्टराइज़शन इसलिए बदाया था क्योंकि हम exactly minimum वाले की power निकाल सकें ठीक है ना power निकाल सकें लिख तो हम इसको कैसे भी सकते थे इसको लिख तो हम 2 into 12 भी सकते थे पर हमें इसको क्या करना है powers में लाना है इसलिए क्या कि हमने 2 cube into 3 किया था किसी को कोई doubt हो रहा है ज्यादा लग रहा है तो भी बता दो कि सर ये basic समझ में नहीं आ रहा है तो सबको आ रहा है यह चीज कि क्या कर रहे हैं कि 540 आगया 540 कितना आया है 24 अब आप लोग बताओ कैसे 540 को हमने क्या किया रुको एक मट यहां पे लिखता हूं कि इस कितना आया 270 अब कितना आया 130 अब एक मैट अब हम चेक करेंगे कि यह 545 कितना रहा है यह पांस थी ना ठीक नो तो यह 302 पे लिख इस पर आयंगे हम 3 पे अभी भी क्या है 5493 से डिसबल है कितना आएगा अभी भी पांच एक छेत्री से डिसबल है पांच ठीक है क्या आएगा 540 को हम कैसे लिखेंगे तू स्कूर इंटू 3 क्यूब इंटू 5 पावर 1 फिर हमने क्या कहा था कि पावर में प्लस बन करेंगे 2 प्लस 1 इंटू 3 प्लस 1 इंटू 1 प्लस 1 कितना रहा है यह 24 क्या क्लियर रही है कितने फैक्टर से इसके 24 ठीक है अभी 24 का क्या मतलब है मतलब कि यह अलग अलग नंबर आपस में मुल्टिप्लाई होंगे जो की बनाएंगे क्या हमारा यह नंबर 540 हो सकता है कि 2 इंटू 4 4 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 5 हो जाए 45 इसको मार लिए करें हमने 45 फिर 9 और 4 यह भी एक वैक्टर है तो ऐसे लगबग 24 नंबर है जो आपस में क्या हो रहे है मुल्टिप्लाई हो रहे है ठीक है और क्या बना रहे है नंबर 540 क्या क्लियर है यहां तक तो 10500 कि जब तुम बात ही करोगे तो कैसे संज में आएगा है हाँ हाँ मैंने तुम्हें बताया था कि जब एक बार बताओ कि किया लिए था हमने 24 दिया था ना 24 के कितने से पहले तुम यह बताओ नहीं यह छोड़ो तुम तुम बताओ कि जब हमने फैक्टर्स को पहले काउंड किया था निकाले थे फार्मुला तो बाद में अपक्लाई किया ना पहले क्या हमने फैक्टर्स को निकाले से क्या से वो फैक्टर्स ठीक है पहला था वन इंटू 24 फिर टू इंटू 12 फिर थ्री इंटू 8 पूर इंटू 6 ठीक है यह अलग-अलग कॉम्बिनेशन है जो कि क्या बना रहे हैं संबर 24 ठीक है जैसे 24 इंटू एक भी लिख सकते हो 12 इंटू दो भी लिख सकते हो तो एक 24 दो बारा तीन 8 चार और छे यह 24 इन सब नंबर से डिविजबल है यह सारे क्या है इसका एक फैक्टर है फैक्टर क्या बताया तो मैंने वह सारे नंबर दो नंबर जो मिल करके एक नया नंबर बना रहे हैं ठीक है अगर 6 और 4 आपस में multiply होकर के एक नया नमबर मना रहे हैं 24 तो वो नमबर 4 और 6 से divisible भी तो होगा ठीक है तो यह सब क्या है यह सब factors है इसके अभी समझ में आया अभी समझ में आया ठीक है तो यह तो हमने लिख लिया था इस हिसाब से अब मैंने बताया था इसके बाद क्या सिर्फ प्राइम फैक्टराओ स्का ठीक है अभी सरह मतलब किसी भी इसको चै estado प्राइम नमर में लिखना थेख आप पावर में लिखा दो व्ल्हाइट है 2 cube into 3 क्या अब यह prime factor हो गया क्यों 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 की 2 की power ले रहे है और 3 को ले रहे है ठीक है अब हमने formula लगा दिया था 3 plus 1 into 1 plus 1 कितना आ गया 8 किसी को कोई doubt है factors समझ में आ गया की क्या है यह क्या निगाल रहे हैं यह factors निगाल रहे है ठीक है 540 से मैंने यही तो बताया आपको रुको एक बार देख इस चीज़ को और चेक कर लेता है ठीक है देखो पूर कि इसको मुल्टिप्लाइ कर कितना हैगा पूर अरे 4 3 is cube into 5 एक यह नया factor हो सकता है क्यों क्योंकि इसमें 4 नया है ठीक है यहां पे 4 नया है अब मान लेते हैं कि इस 4 यह लेडरो 4 x 3 12 into 9 into 5 क्या यह नया नंबर आगे ठीक है तो यह जो भी नए नमबर आते जा रहे हैं ऐसे कितने नमबर है इसमें ऐसे 24 नए नमबर है जो मुल्टिप्लाइ करके क्या कर रहे हैं पाइफ फॉटी बना रहे हैं क्या क्लियर है अब ठीक है तो एक नमबर पर चेक करो तो वन जिरो पाइफ डबल जिरो इसके कितने फैक्टर से एक मिट अरे वाप के से बोल देता हूं तो यह जी रोफ डबल जीरो नमबर आफ फैक्टर अ ओए यह जी रोफ पाइफ डबल जीरो अ को कुछ कर लेने दो हो कि तब सकतुन करें कि आण रहे हैं कि शीछ समझ में आ रही है पिश्यूम्हार कि राइम प्राइम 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 में क्यों कर रहें कि यह रहा है तो कि पावर्स चाहिए हमें और देख लो तो इना रहा है तुम्हें मिलो तुम बाहर देखो 6 into 4 ठीक है एक फैक्टर हो गया 6 नंबर हो गया तभी तो कह रहा था कि प्राइम फैक्टराइशन में लाएंगे क्या करेंगे पावर में लेकर के आएंगे ठीक है पावर में लेकर लेकर जाएंगे टू इन्टू 3 ठीक है फॉर के लिखेंगे तू इन्टू 2 अप चाहिए वोगा टू इन्टू इन्टू 2 ये क्या होगा टू की पावर थी ओलेगा और एक दिना आएगा सो प्राइम फैक्टराइशिंस में इसले लाएंगे क्योंकि नंबर कि आएंगे पावर में आ जाएंगे समझ ना हर किसी की पावर में आजाएंगे हाँ- अ-ई- हां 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 जैसे वन हो गया 24 हो गया ठीक है टू और टू हो गया 126 पॉर यह सारे यह फैक्टर हो गया 3 हां हां है यह सब काउंट हो रहा है ना इसी में जैसे नंबर जैसे यह हम पावर बना कुशन समझ में नहीं आदा तुम्हारा जैसे की तो जो पावर में हम एड कर रहे हैं तू की पावर 3 प्लस 1 कर रहे हैं उसमें सब अपने आप इंक्लूड हो रहे हैं यह सब अपने आप इंक्लूड हो रहे हैं तुम पावर में क्या कर रहे हो उस नंबर को क्या कर रहे हो मल्टिप और मल्टिपल में तोड़ रहे हो किसको दो जबको हर किसी को प्राइम मिले के आना है दो तीन पाँच अगर नौ आ रहा है तो क्या करोगे वापिस से तीन मिले करके आओगे ठीक है 11 तो आएगा नहीं यानि 11 की कोई पावरी लेंगे सीधा फिर तेरा भी नहीं आएगा क्योंकि प्राइम है ठीक है पंदरा अगर आया तो तीन और पांच में आ जाएगा वो चीज़ है टू प्लस 1 इंटू 3 प्लस 1 इंटू 1 प्लस 11 बंप्लस 11 कहां लिखा है कहां लिखा मैंने रखरीड लिखा कहीं वन प्लस बन लिखा था भई वन प्लस बन लिखा अधे पाइप फॉट्टी था ना तो यह तो बेसिक्स है यार एक दम पाइप फॉट्टी है कितना है था टू सेवेंटी ठीक है क्या हुआ टू स्क्वाइर थ्री क्यूब इंटू 5 पावर क्या लिए टू प्लस वन 3-1, 1 प्लस 1 कितना है या और यह है और कि यह 1 प्लस 1 है बंदस इलेवन नहीं करा है एलेजा फसेवाज में हैं थीक्यां यहां तक सम्षम में आ ओ थीक है 36 से कितने factors होंगे जल्दी बताओ 36 के कितने factors होंगे 36 के number of factors 36 के सारे लोग करो कि एक मैट सारे लोग कर लो कि किसी को डाउट हो रहा है कितना factors आएगा कैसे आएगा ठीक है 36 कैसे लिखेंगे जिसको जितना भी basic करना वो यह भी कर ले दो अथारा दो नौ 3 3 1 ठीक है तो कैसे लिख सकते हैं टू स्कॉर इंटू 3 स्कॉर पावर्स को कह लेंगे अब हम ले लेंगे टू प्लस वन और 2 प्लस 1 कितना आएगा यह 3 इंटू 3 नाइन फैक्टर्स होंगे इसके नाइन फैक्टर्स का मतलब क्या हुआ कि 3 3 इंटू 4 इसका एक फैक्टर हो गया यह दो नंबर हो गया ठीक है 3 3 9 इंटू 2 18 इंटू 2 यह दो इसके नए फैक्टर हो गया ठीक है ऐसे कॉंबिनेशन जो भी बनते रहेंगे क्या क्लियर हो रहा है यहां तक ठीक है एक एक और बना लो ठीक है 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 3 साइक फैक्टर हो जाएगा और यह समझ में आरही है एक टीक है बाराइटू 3 इंटू 3 इंटू इसके नंबर ऑ फैक्टर बताओ 1111 111 number of factors 111 number of factors अराम मन में मन में अभी नहीं आप समय आ रहे हैं बहुत important concept है यह number of factors निकाला बहुत important है कि लो क्या हुआ टीबल हाथ कि दिक्कत होगी कि आगे क्या रहा इसका है कि क्या रहा है वन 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 क्या नंबर से डीजबल है एक दो तीन कितना आएगा ट्राइम नंबर यह पहले सही क्या है हमारा प्राइम में यह तो क्या करेंगे इसको लिखेंगे वन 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 इकॉलस टू फ्रीग पवर बन इंटो tiny क्लियर है यहां तक एक बढ़े वाले का निकालो वन डबल जीरो एट फटाक से वन डबल जीरो एट वन डबल जीरो एट नमबर ऑफ एक्टर्स इदा को यह जारा इंटू जारा क्या होता है जल्दी बताओ आराम से आराम से सब्सक्राइब यहां इस बार ऑन लाइन आजा पहले वन जीरो जीरो एट वन जीरो जीरो एट इसके नमबर ऑफ एक्टर्स अभी नहीं अभी पूछेंगे ठीक है ऑनलाइन आंसर आएगा पहले इसका अरे पहले ऑनलाइन वाले आंसर अगर दो अरे आंसर करो भाई ऑनलाइन ठीक है आ गया एक आंसर आ गया ऑनलाइन का एक आंसर आ गया रुख जाओ माफ नहीं मिलेगी यहां आ रहा है सॉरी माफ नहीं मिलेगी कैल्कुलेशन मिस्टेक हुई है यहां कहीं कितना आ रहा है आंसर कितना रहा है 30 कैसे किया हमने 1008 हाँ ठीक है तुम्होंने कर लिया ना बता दो कितना रहा है तू की पावर फॉर थ्री स्कॉर यहीं आ रहा है तो यह कितना होगा फॉर प्लस वन प्लस वन प्लस वन कितना हो गया यह 5 इंटू 3 इंटू 2 कितना आएगा 30 अरे मल्टिप्लाई करने वालो कोई माफी नहीं मिलेगी सॉरी कोई माफी नहीं अर्फ उम्हार में मांक करने के बाद के रिखिट सॉरी वापीस कोई नहीं करेंगे है की तो यह तक सुम्हें नहीं करेंगे है नहीं तक समझ में आ डाए फैक्टर क्या होते है है मैटिपल्स क्या ओता है यहां तक तो करतें फिर कसना करतें यह यह चीज़ समझ में आ गई न हुआ है यह चीज़ समझ में आ गई अरे नम्रता उपर 1111 क्या है 1111 तो 1111 का 1111 क्यों बता रही है यह चोड़ो चोड़ो मैं बूल जाएंगे माफ कर देते उपर इसने वैसे भी पूच्छा था कि सर्व 111 क्यों आ रहा है बन प्लस वन नहीं लिखा था यह 111 लिख रही है अब स्टार्ट करते हैं क्या एल सी एम ठीक है क्या है हमारा एल सी एम लीस्ट कॉमन मल्टिपल अरे इतना कौन लिखेगा एल सी एम ठीक है सीधे कुछ डेफिनिशन देखेंगे क्या होता है सीधे कंसेट पर आते हैं अब जैसे मान लेते हैं तू से डिस्बल होने वाले या फिर टू के मल्टिपल का मतलब क्या है जो कि दो नंबर मिलके एक नंबर बना रहे हैं वो क्य और है एक है अगया तरह टीटीन है एक हम से लिए एक है यह होगा हमारा तू के मल्टिपल्स हो गई है अब सपोस्स करते थ्री को ले लेते हैं अग्या पहला क्या होगा है टिक है एक टेपल लिख दिया हमने का कर दी एक टू की टेबल लिख दी एक त्रीक अब लिए क्या है लीस्ट यह क्या है कॉमन और यह क्या है मल्टिपल ठीक है ना पहले तो क्या करेंगे लीस नीदे पहले क्या करेंगे वह सारे नंबर जो टू से भी डिविसिबड रहे और वो क्या है जो क्म टेपै तो पहला क्मोंट क्या है हमारा 6 फिर क्या है फिर 18 24 और 30 ठीक है यह सारे क्या नंबर है हमारे common नंबर है common नंबर लिख लेते है common क्या क्या हो गए हमारे 6 इस यह ब्रमक की गया रहा है च्शवर से नंबर जो भी डिविसल होते हैं वो क्या करते हैं सिक्स का एक तरह से शीरी बनाते हैं सिक्स कऐं से पकड़ेंगे क्या बोल रहा है लीस्ट इसमें लीस्ट कॉमन कौन सा है वाँ यह देगो कॉंधेंस पेपर ने पूचे का कि इन प्रक्राइब जलते क्या करके आएंगे सही सही वलमाक करके आएंगे इसा इतना खतरनाक अरे लीस्ट का मतलब सबसे छोटा तो क्या है तीस अरे सोच लो और सेट तो इन जोनों को साथ पकड़ा हमने कौमन निकाला पहले फिर क्या किया है फिर उसमें देखा एक्या लीस्ट कौन सा यह ठीख है फिर क्या है हमारा लीज पॉन सा क्या क्लियर है यहां तक ठीक है यहां अलग चल रहा है यहां चल रहा है 11 11 121 नम्रता वहां हां दी पर फैक्टर में भी कर सकते हैं 6 6 अलग चल रही बात यहां अलग चल रहा है वह उनको समझा रहे हैं पुल फुल इस चल रही हां दीदी टीक है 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 तू फ्री अब पाइफ काम देखते हैं ठीक है अरे यार दिलीट क्यों कर वाया जब तू फिर से लिखना पड़ेगा मुझे पूरा ठीक है तू की डेविल वाला लिखो क्या क्या हो गया हमारा तू पूर शेक्स एट टेन 12 14 16 18 18 ऑ औंक है कि एक और लिए थाटीटू पीस अविश्क्री में ले लेते हैं यह सियक थ्री में थ्री इस अ कि लो मुझे लिखने में आलास नहीं आ रहा है तुम लोगों को बोलने में आलास आ रहा है हां मैं दुबारा यही चिज़ मीज़ लिग रहा हूं ऑद तुम लोग के मुझे से नहीं निकल डी टेबल अरे बताओ आगे जल्दी है अब क्या करेंगे हमें देखना है टू थ्री फाइफ का क्या हो सकता है तो थ्री-फाइफ का ऐसा नंबर जो कि इसका मल्टिपल भी हो गा और लीस्ट भी होगा और कॉमन भी होगा ठेक है अब सारे नंबर देखते यह थे थी के लिए अब फाइफ में देखते हैं टीक ट्टेका यह अर्व किसमें है इसमें भी है इसमें भी है और इसमें भी है तो 30 सबसे छोटा नंबर है जो इन तीनों के लिए तो लीस्ट भी हो गया और multiple क्यों है क्योंकि ठीड और five से मिलके बन रहा है क्लियर है तक samswum मैं आयाल स्विछ सम्च मैं अलसीज में मतलब क्या है ठीक है पांच 6 जे और 10 इसको देंसे निकालो है का पांच तैस नहीं कैसे भी निकालो इसको आता है वो तीक है जिसको आता है वो कैसे लिए निकाल ले इसको आता है जो छीख रहे हैं वह थोड़ा सा दिमाग लगा की ठीख कि जब डिविशीबिल्टी पढ़ाई थी एक तरह से दिविशीबिल्टी कहीं तो बात ही है है क्या रहा है 30 क्या क्लियर है कैसे आ रहा है 30 ठीक है हमने देखा एक क्या किया सबसे पहले तरीका देखो इनको अपास में मुल्टिप्लाई कर दिया कितना आ गया 30 क्या 30 10 से भी तो 10 कभी एक तरीका ऐसे भी कर सकते हैं पर मैंने करना हमें लेना यहां कि वह सारे नंबर जिसका रिमेंडर वन आता है ऐसे करके बना करके लाओंगा नेक्स टाइम पर क्या यहां यहां निकालना समझ में आया अंक Also Is the clip में नहीं का मतलब समझ यह यह था है लीस और क्मन और मूंट्टिपल तो मुंट्व तो मूंट्पल में आ गया है थीए ए कर फाप यह करते क Όर 1329 1339 एक प्रेक्टर मताने हैं 139 139 में 1339 के 139 के 139 के पैक्टर बतारे हैं ठीक है न ए कि वन थ्री थ्री नाइन के फैक्टर्स कितने होंगे अरे अभी नहीं बताने हैं सब कर लें जल्दी बाजी नहीं जल्दी बाजी में क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा इसने बुला था अरे ऑन लाइन वाले पहले बताएंगा पहले जब ऑन लाइन सांसर रहा फिर हम क्लास में करेंगे अरे आथ यू निकाल रहे बाहर गिर जाएगी ऐसे देख रहा है आख नीसी बाहर गिरा करके कोशन गलत दे दिए क्या मैंने कौन बोला हां सर कौन है हां कौन बोला है कि तुम क्या अपना अपना लगा रखा है यहां है अंदाज अपना अपना लगा रखा इन लों में कामिल हो गया करो करो 1339 कोई डाउट हो तो बताना ठीक है कामिल अरे अंसर अरे अन्लाइन वाले साथ अरे अन्लाइन वाले अन्सर देंगे पहले 1339 बहस नहीं करेगा आपस में अपना अपना आंसर देंगे 1339 के फैक्टर कितने होंगे पूछ नहीं रहे है कि कुछ और भी बैटा है ऑनलाइन अच्छा क्या डिविश्बिलिटी नहीं आ रही है लग रहा है कि डिविश्बिलिटी नहीं आ रही है क्या क्या है है हां तो है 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 तो है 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 यह वन थी थी नहीं समझ में नहीं आ रहा है कि डिविश्बिल लेगी नहीं है है हुआ है यह वन थी थी नाएं की जिविश्बिल चेक करी कि नहीं चेक करी 1334 की खरी है अर्व बताओ अ कितना रहा है कि और यह पोर आ रहा है कि और क्या क्या चाहिए फेक्टर 13 और 103 यह दो फैक्टर्स आ रहे इसके ठीक है 13 की पावर वन और 103 की पावर वन तो टू इंटू टू कितना आएगा पूर क्या अरे तुम लोग को फैक्टरिशन में नहीं आ रहा है अरियक्या नंबर यह प्राइम नंबर अधिया कि प्राइम नंबर है इब फोट्रीन और 103 यह एना यह नबर एगवां अरे किसका किसका नहीं आवरा पहले यह बताहओ पाट चार और रहा है इसके चार आज पीटार अरह कितना आरह यह चार अरे दो किसको आ रहा था क्यों हमा रहा था सबसे पहले आंसर दिया था मैं अरह आवास नहीं पाद फिरे तुम लो एक और निकालो चलो 3875 3875 इसके निकालो 3875 के फैक्टर्स निकालो एल्सियम सब्सक्राइब में आ गया 3875 के फैक्टर्स निकालो 3875 के फैक्टर्स ऑल्लाइन वाले देंगे पहले ओलाइन मज़ा आ में आज मेरी नजर पढ़िए ध्यांत से अच्छा चलता रहे हैं आपे भी ओके आधितिक आंसर आ गया जहां भी आधितिक स्मॉल लाइन देर हो गया है वही मैं कहूं कि यह कहां से आ रहा है कि रहें दो रहें दो आलाइन भी आंसर आ रहा है ठीक है रुको रुको और भी त सर्दो फटाक से 3875 3875 किते नमर आफ पैक्टर से होंगे किसमत निशा खान आठ वेजचनी गिरी आठ नमरता आठ तुम लों का कितना आ रहा है कितना रहा है एट टीक है साथ करके बताओ कितना है ये अथा भाइव क्यू प्यूस इंटु था टी वण तो क्या हो गया यहाँ alar अच्छी पलस बन इंट्टो बंड प्लस वांकितना हो गया हूद क्या number of factors निकालना सीख लिया आगे number of factors निकालना ठीक है तो 7744 का निकालो अरे निकालो भई क्या हो गया 7744 सुन तो ऐसे रहे जैसे कि पटाक से निकाली दो गया अब बाते कर रहा है पीछे बीच में मिश कर दिया कर रहा है 77 क्या सर 7744 7744 निकालो भई 7744 सेवेन अरे अरे यह क्या हो गया तो 7744 ठीक है अरे इसमें कुछ समझ में आ रहा है और यह क्या number 11 से ड्यूसबल है कि नहीं है हाँ यह नंबर 11 से ड्यूसबल है कि नहीं है कि नहीं है कि क्यों अरे क्या सॉल्व हुआ है कि कर देखते हैं क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है क्लास की टाइमिंग एक से थीन है ना यह सही साथ की हां तो अभी करते है कितना रहे हैं कि 21 ठीक है लास कोशन है 18522 बस इसके बाद क्लास ओवर 18522 18522 सबका आगया ओनलाइन भी 18522 185 नबार फेक्टर्स करो और करो साढ़े लुक करो करो 18522 किसका क्या रहा है अरे 774 का कितना रहा है 21 आ रहा था अरे इसका कितना रहा है पर यह बताओ इतना रहा है 32 किसका रहा है नहीं कि इताठी रूकिसका रहा है 32 साही है तरफ मेरा ही आ रहा है 32 आ रहा है इसका आंसर कुछ मिस्टेक कर दी तुमने क्या हो गया अब बढ़िया गिया यह बढ़िया यह बढ़िया तरो 185 22 करो जल्ली से आगया कितना रहा था कितना रहा है गलत आ रहा है पंदरा रहा है 24 आ रहा है इसका 32 तुमारा रहा है और भी कर लो भाई और मेनद कर लो थोड़ी सी आउनलाइन कितना रहा है सोला आ रहा है तीन चार चार ठीक है कि मैस ही नहीं आ रही है कि अग्राइब कर दिया है कि स्टार्टिंग से बताओ कि इतना आएगा यह कि इतना आएगा यह 9 261 अग्राइगा कि आएग कि आएगा 3087 अग्राइगा 1029 अग्राइगा 343 तो सेवन क्यूब है ना 343 तो क्या एगा 2 इंटू 3 क्यूब इंटू 7 क्यूब तो कितना एगा 1 प्लस 1 3 प्लस 1 और 3 प्लस 1 कितना एगा यह 32 क्या मिस्टेक कर रहे थे बहुत बढ़ा गया था पकर है इसको 32 किसी को कोई डाउट है नंबर ओफ्यक्तर निकालने में यह जो कोई डाउट है निकालने में सब्सक्राइब क्लास में लीस्ट वाइड़ी बेडिलेट कॉस्चन करेंगे ठीक है करेंगे और LCM-HCF के बीज का एक रिलेशन होता है वो देखेंगे ठीक है ना LCM into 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 number two क्या clear है यहां तक ठीक है फिर चलो class को हम करते हैं बाबाई खत्म कर दो